एक ही रात में बालों का झड़ना होगा बंद, हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलेगा, आप ज़रूर आजमाएं। एक, झड़ते बालों से निजात पाना चाहती हैं तो आप अमरूद के पत्ते के साथ मेथी मिलाएं। इसके लिए दो ग्लास पानी गर्म होने रखें, फिर इसमें दो चम्मच मेथी दाना डालें। चार मिनट के लिए उबलने दें। फिर इसमें दस अमरूद के पत्ते साफ करके डालें। दोनों को मिक्स कर लें और उबलने दें। पानी आधा रह जाए तब तक उबालें। फिर ठंडा होने के लिए रख दें। फिर इस पानी को छान लें। एक स्प्रे बोतल में उस पानी को भर लें। फिर स्प्रे बोतल से अपने बालों की जड़ों में छिड़काव करें। तीस मिनट तक रखें, फिर सर को धो लें। इससे आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, बाल शाइनी बनेंगे, रूखे बेजान बालों से भी निजात मिलेगी। अमरूद के पत्ते हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। आप तो अमरूद के पत्तों का तेल भी बना सकते हैं। ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, जिससे बाल झड़ेंगे नहीं। दो, नींबू का रस लें, इससे दुगना नारियल का तेल लें, दोनों को मिक्स कर लें और अपने बालों की जड़ों पर अच्छे से मालिश करें। ऐसा करने से कुछ दिनों में आपके बालों का झड़ना बंद हो जाएगा। तीन, ग्रीन टी को एक कप पानी में मिलाकर अपने सर में लगाएं, फिर एक घंटे के लिए सर में छोड़ दें। एक घंटे बाद सर को धो लें। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो बालों को झड़ने से रोकता है। ये घरेलू टिप्स आपको बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकते हैं अगर आप इनको लगाएंगे तो। तो आप इनको ज़रूर लगाएं। चार, एक एलोवेरा लें, उसको अच्छे से धो के छिलके सहित काट लें, बारीक पेस्ट तैयार कर लें। फिर एक कढ़ाई में उस पेस्ट को डालें और अब आधा कप नारियल का तेल डालें। अब इसको दो मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने दें। अब इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके डाल दें। जब ये दो मिनट तक पक जाए फिर इसको ठंडा होने के लिए रख दें। फिर छान लें। छानने के बाद एक कांच के कंटेनर में भर के रख दें। इस तेल से हफ्ते में तीन दिन मालिश ज़रूर करें। ध्यान रहे, तेल को गुनगुना करके ही मालिश करें। आप खुद देखेंगे कि आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे और घने, लंबे और शाइनी होंगे। पाँच, नारियल का तेल चार से पाँच गुड़हल के फूल लें, एक चम्मच मेथी दाना, एक कप मीठा नीम, एक कप कड़वा नीम, इन सबको मिक्स करके नारियल के तेल में धीमी आंच पर पकने दें। जब ये अच्छे से तीन से चार मिनट तक पक जाएं, तब इसे ठंडा होने के लिए रख दें। ध्यान रहे, ये जलना नहीं चाहिए। फिर इसको एक कंटेनर में भर के रख दें। हफ्ते में दो से तीन दिन मालिश ज़रूर करें। इससे आपके बालों का टूटना, झड़ना बंद हो जाएगा, बाल लंबे और मजबूत होंगे। तो जब भी आप किसी तेल में कुछ भी डाल के पकाएं तो आप बिल्कुल भी इस हिसाब से पकाएं कि जो हम डाल रहे हैं कड़ी पत्ता या फिर जो भी एलोवेरा, तो वो जलना नहीं चाहिए, बिल्कुल धीमी आंच पे पकने दें। छः, मेहंदी, अदरक, नीम, हरी धनिया, लहसुन, इन सब का पेस्ट बना लें और पूरे सर पर लगा लें। आधा घंटा तक सर में रहने दें, फिर सर को धो लें। इससे आपके बाल कभी नहीं झड़ेंगे। सात, अदरक और प्याज का रस, इन दोनों का रस भी बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अदरक और प्याज में सल्फर, आयरन और विटामिन सी होते हैं जो बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। आठ, अलसी का तेल भी बालों के लिए बहुत उपयोगी होता है। इसको बाल धोने के 30 मिनट पहले लगा लें, फिर बाल धो लें। नौ, सिकाकाई से भी आप बालों को झड़ने से रोक सकते हैं। अगर आप बालों को सिकाकाई से धोएंगे तो इससे आपके बालों में बहुत फ़ायदा मिलेगा। बाल झड़ेंगे नहीं, मजबूत होंगे और काले होंगे। नंबर दस, बाल कई कारणों से झड़ते हैं। हार्मोन्स इनबैलेंस, शरीर में कोई बीमारी या फिर बालों की सही देखरेख न करना। बालों को झड़ने का एक और कारण होता है पाचन तंत्र का खराब होना। तो आप फाइबर युक्त खाना खाएं। ग्यारह, पोषक आहार का अभाव। बालों के पोषण के लिए पोषक तत्व, आयरन, प्रोटीन जैसे पोषक तत्व अगर बालों को नहीं मिलते हैं तो बाल झड़ने और टूटने लग जाते हैं। इसलिए अपने भोजन में आयरन, प्रोटीन युक्त भोजन पर ध्यान दें। नंबर बारह, केमिकल युक्त हेयर प्रोडक्ट का ज़्यादा इस्तेमाल करना। बालों पर केमिकल युक्त शैम्पू या अन्य प्रोडक्ट लगाना, बालों को डाई करना, इन सब से भी आपके बाल झड़ सकते हैं। इसलिए केमिकल युक्त हेयर प्रोडक्ट यूज़ करना बंद कर दें। हमने जो आज आपको टिप्स बताए हैं ये बहुत ज़्यादा ही फ़ायदेमंद है। आप एक बार ज़रूर आप इनको लगाएं, आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, सफ़ेद नहीं होंगे, बहुत ही सिल्की शाइनी होंगे। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।